हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में ट्वेल्थ वालों के लिए। आज के क्लास में हम Physics में आज एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आ चुके हैं। आज का टॉपिक होगा हमारा फोटो डायोड पर। आज हम इस क्लास में पूरा डिटेल कर देंगे कि फोटो डायोड क्या होता है, इसका कार्यविधि क्या है, इसका सिद्धांत क्या है, साथ ही इसके उपयोग क्या है। पूरा डिटेल में टॉपिक कर देंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको बता देते हैं, अगर आप चैनल पर नए हैं, भाई यहाँ पर हम Physics के अनसॉल्व पेपर सॉल्व करा रहे हैं और हमारा चल रहा है 2022 का सेट नंबर सेवन। इसका ये बस दो चार क्वेश्चन इसमें और बचे हुए हैं और बाकी का हमारा सनसॉल्व पूरा सॉल्व हो चुका है। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं, आपको बता देते हैं, अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है। आपको कोई भी क्वेश्चन सर्च करना, आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है, देखना है, तो थंबनेल पर हर एक क्वेश्चन के बारे में लिखा भी हुआ है, आप आराम से ढूंढ सकते हैं और आराम से अपना जो भी टॉपिक है वो क्लियर कर सकते हैं। फिलहाल चलिए स्टार्ट कर देते हैं क्लास को। पहले बताते हैं फोटो डायोड आखिरकार है क्या। भाई यहाँ पर फोटो का मतलब होता है प्रकाश से। अभी आपको समझा भी दे रहे हैं, बहुत आसान तरीके से आप याद कर लेंगे। पहली बात आप ये याद रखें कि फोटो का मतलब यहाँ पर है प्रकाश यानी कि लाइट। अब क्या कहा गया है यहाँ पर पढ़ते हैं, लिखा हुआ है यह एक ऐसी युक्ति होती है जो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। इसे देखिए बोल्ड भी कर रखा है ताकि आप ये याद रखें कि फोटो डायोड अगर आपसे कोई एक लाइन में पूछे तो आप यही कहेंगे कि एक ऐसी युक्ति होगी जो प्रकाश ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करेगी, विद्युत ऊर्जा में। कैसे करेगी, अब हमने आपको बता ही दिया कि फोटो का मतलब भाई क्या होता है, प्रकाश मतलब होता है, यानी कि इसके पास ये ऐसा डायोड है, इसके पास प्रकाश होगा तो ये प्रकाश को किसमें परिवर्तित करेगा, किसमें कन्वर्ट करेगा, किसी ना किसी में तो करेगा, किसी ऊर्जा में, तो ये विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। अब कैसे, जैसे अगर हम आपको एक एग्जाम्पल बताएं तो सोलर पैनल तो आपने देखा होगा, वो क्या करता है, सनलाइट लेता है और उससे, उसकी हेल्प से आपके घर में जितने भी इलेक्ट्रिक वाले वर्क होते हैं, जैसे कि बल्ब है, बल्ब का जलना, फैन का जलना, तो ये किससे चलते हैं, आपके सोलर पैनल से चल सकते हैं। तो कहने का मतलब है इसने सनलाइट ली, सनलाइट का मतलब है इसने प्रकाश ऊर्जा लिया, ठीक है, प्रकाश ऊर्जा है इसके पास। अब ये क्या करेगा, इसके इसके जरिए आपका क्या होगा, सनलाइट जब इसको मिलेगी तो आपका इलेक्ट्रिसिटी के जो इलेक्ट्रिक जो भी आपकी ऑब्जेक्ट्स है वो सारे चल सकते हैं, यानी कि आपको विद्युत ऊर्जा मिल जाएगी। तो वही लाइन यहाँ पर लिखी हुई है कि एक ऐसी युक्ति होगी जो प्रकाश को किसमें कन्वर्ट करेगी, विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगी। तो आशा करते हैं ये आपको याद हो गया होगा। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है कि इसमें पीएन संधि डायोड को उत्क्रम अभिनत में जोड़ा जाता है। अब ये उत्क्रम अभिनत क्या होता है आपको बताते हैं, कई बार बता भी चुके हैं। अभिनत दो तरीके के होते हैं, एक होता है अग्र अभिनत, एक होता है उत्क्रम अभिनत। उत्क्रम का भाई मतलब हम भी आपको बताया था उल्टा, उत्क्रम का मीन्स क्या है, उल्टा। अग्र वाले में क्या होता है, जैसे कि पीएन संधि डायोड होता है तो जब पी वाला प्लस से जुड़ा होगा, एन वाला माइनस से जुड़ा होगा, तो ये होता है अग्र अभिनत। पी फॉर बताया भी हमने था, पी फॉर भाई पॉजिटिव होता है तो ये प्लस, एन वाला निगेटिव यानी कि माइनस, ठीक है।
तो जब ये सीधा सीधा जुड़ा होगा, यानी पी वाला प्लस से एन वाला माइनस से बैटरी के, बैटरी में, तो ये कौन सा अभिनत होता है? अग्र। अब इसका अगर हम अपोजिट कर दें, यानी कि पी है एन है, पी वाला अगर हम जोड़ दें माइनस से, एन वाला जोड़ दें प्लस से, तो ये क्या हो जाता है? उत्क्रम हो जाता है। उत्क्रम का मतलब अग्र का उल्टा, ठीक है। तो उल्टा है इसलिए इसका नाम उत्क्रम रख दिया गया। तो आपको समझ में आ गया कि इसमें जो पी एन संधि डायोड होगा वो कैसा जुड़ा होगा? उत्क्रम अभिनत। इसका मतलब है पी वाला जो जुड़ा होगा वो बैटरी के माइनस वाले सिरे से जुड़ा होगा, और जो एन वाला है वो किससे जुड़ा होगा? बैटरी के प्लस वाले सिरे से जुड़ा होगा। आगे समझ में उत्क्रम का आगे लिख दिया गया है कि यह एक प्रकार का सौर सेल ही होता है। अभी हमने आपको बताया था सोलर पैनल के बारे में, तो वही है। उसके बाद अब हम जान लेंगे, पहले हमने जान लिया फोटो डायोड क्या है। ये एक ऐसी युक्ति होती है जो प्रकाश ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करेगी? विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगी। बस यही लाइन जो है वो बहुत मेन है। अगर ये फोटो डायोड एक नंबर पे भी इवन आ जाता है, वहाँ पर केवल इतना ही पूछा जाता है कि फोटो डायोड क्या है, तो बस आपको ये यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देना है, या चाहे तो आप यहीं तक भी लिख सकते हैं कि एक ऐसी युक्ति होती है जो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है, और इसमें पीएन संधि डायोड जो है उसको उत्क्रम अभिनत में जोड़ा जाता है। इतना लिख देंगे तो इनफ है, आपको एक नंबर मिल जाएगा। लेकिन अगर लॉन्ग में आ रहा है तो आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे इसके सिद्धांत की। तो अगर इसका सिद्धांत यानी प्रिंसिपल को अगर आपको इसको समझना है तो आपको एक सर्किट बनाना पड़ेगा। सर्किट का मतलब है परिपथ। आपको पता होगा जब भी हम लाइट की बात करते हैं तो लाइट में हमेशा जब तक हम सर्किट नहीं बनाते हैं यानी परिपथ नहीं बनाते तो कोई भी चीज़ हमको अच्छे से समझ में नहीं आती है। तो ऐसा यहाँ पर भी है, अगर आपको फोटो डायोड के सिद्धांत को समझना है तो आपको परिपथ बनाना पड़ेगा। परिपथ मीन्स सर्किट को बनाना पड़ेगा। तो अब इस सर्किट में क्या होगा, तो देखिए इस सर्किट में क्या होगा, एक बाहरी बैटरी की सहायता से धारा का प्रवाह करते हैं। यानी हम एक सर्किट ऐसा बनाएंगे, और आपको पता है सर्किट में बैटरी भी होती है और डायोड भी हमारा लगा हो, जाहिर सी बात है फोटो डायोड है तो डायोड तो लगा ही होगा, और उसमें प्रतिरोध भी होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जब बनती मिलती हैं तभी तो एक परिपथ बनता है। परिपथ का मीन्स यानी कि सर्किट तभी तो बनता है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले परिपथ बनाने के लिए एक बाहरी बैटरी लगाई, बैटरी जिसमें प्लस माइनस होता है। तो इस बैटरी की सहायता से धारा भी बहेगी, जब बैटरी लगेगी तभी तो धारा बहेगी, यानी करंट तभी तो आएगा। तो हमने क्या किया, एक बाहरी बैटरी की सहायता से धारा का प्रवाह किया, ठीक है। ये बड़ी वाली जो लाइन होती है इसको किस क्या बोलते हैं, प्लस, और जो छोटी वाली होती है ये माइनस होती है, आपको पता होगा। उसके बाद क्या लिखा है कि इसमें एक हम पीएन संधि डायोड भी जोड़ते हैं। ये देखिए जोड़ रखा है। पीएन कैसे आप समझेंगे कौन सा पी है कौन सा एन है, तो ये जो ट्रायंगल बना हुआ है ये होता है पी, और जो लाइन है ये है हमारा एन, ठीक है।
तो हमने आपको बता भी दिया कि दोनों में पहचान क्या है। पहली चीज़ हमने आपको बताई, कोई भी बैटरी हो उसमें अगर बड़ी लाइन है तो वो दिखाती है प्लस के सिंबल को, और अगर छोटी लाइन है तो वो दिखाती है माइनस के सिंबल को। उसके बाद पीएन संधि डायोड में हमने बताया जो इस तरीके से ट्रायंगल होता है वो दिखाता है पी टाइप के क्रिस्टल को, और ये जो लाइन होती है ये दिखाती है एन टाइप के क्रिस्टल को, ठीक है। तभी जाके दोनों मिलके क्या बनाते हैं, पीएन संधि डायोड बनाते हैं। तो यही सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिख भी देनी है। तो जैसा हमने आपको इस परिपथ में बता रहे हैं यही लिखा भी है। ये देखिए यहाँ पर कि बैटरी की सहायता से धारा प्रवाह करी। अब यहाँ पर हमने इस सर्किट में पीएन संधि डायोड भी जोड़ दिया। अब यहाँ पर इस तरीके से बनाया था ये, सॉरी यहाँ पर फिर से बनाते हैं, इस तरीके से सर्किट था हमारा ये, और यहाँ पर हमारा जुड़ा हुआ था डायोड इस तरीके से कुछ, एक सेकेंड, ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा सर्किट बना हुआ था। ये ऊपर वाली लाइन हमने आपको बताई एन, और ये नीचे वाला होता है पी। ये प्लस का सिंबल बड़ी वाली लाइन और छोटी वाली जो लाइन है वो क्या दिखाती है, माइनस की। ये क्या है, बैटरी लगी हुई है, इसे हमने ई से नोट कर दिया। और ये क्या है, प्रतिरोध यानी कि आर है। अब यहाँ पर जैसा लिखा है वैसे, मतलब जैसा बनाया है वैसे तो लिखेंगे कि पहले हमने बैटरी लगाई बाहरी और इससे क्या करा, धारा प्रवाह करा। उसके बाद पीएन संधि डायोड लगाया। अब यहाँ पर देखने वाली बात है, अभी हमने पढ़ा है डायोड में फोटो डायोड के बारे में हमने एक लाइन पढ़ी कि जो पी वाला होगा वो जुड़ा होगा माइनस से और एन वाला जो होगा वो किससे जुड़ा होगा, प्लस से। जब ऐसा जुड़ा होगा तभी ये कौन सा अभिनत होता है, उत्क्रम अभिनत। यानी आपको पीएन संधि डायोड ऐसा बनाना है कि एन वाला सिरा किससे जुड़ा हो, प्लस वाले से। तो देखिए यहाँ पर एन वाला जो है वो देखिए प्लस से जुड़ा हुआ है और ये जो पी वाला है वो किससे जुड़ा हुआ है, माइनस से जुड़ा हुआ है। तो इसीलिए कौन सा अभिनत हो जाएगा, उत्क्रम अभिनत हो जाएगा। ये लाइन हम भाई ऊपर ही आपको बता चुके हैं। ये देखिए यहाँ पर बताया था कि पीएन संधि जो होती है इसमें वो उत्क्रम अभिनत के तरीके से जोड़ी जाती है। तो देखिए सिद्धांत में जैसा जैसा बता रहे हैं सेम वैसा ही है। अब ये देखिए लिखा हुआ है कि एन क्षेत्र को हम धन ध्रुव यानी पॉजिटिव सिरे से जोड़ते हैं और पी को किससे जोड़ते हैं, माइनस वाले से जोड़ते हैं। इसमें जो पी क्षेत्र होता है वो पतला होता है और साथ में पारदर्शी होता है। पारदर्शी का मतलब ट्रांसपेरेंट होता है। और संधि के ऊपर कांच या प्लास्टिक की परत चढ़ा देते हैं। जो हमारी पीएन संधि होगी उसमें हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हम कांच की या प्लास्टिक की परत चढ़ा देते हैं। तो ये तो हो गई हमारा संधि, सॉरी ये हमारा हो गया है सिद्धांत। आई होप आपको समझा पाए होंगे। साथ ही आप थोड़ा बहुत तो याद भी कर लिए होंगे कि फोटो डायोड क्या है और इसका सिद्धांत क्या है। हम आपको इसका परिपथ भी दिखा देते हैं जिससे आपको ये चीज़ रटनी भी नहीं पड़ेगी। अभी दिखाते हैं। तो ये देखिए जैसा हमने आपको परिपथ अभी बनाकर दिखाया था सेम यहाँ पर बना हुआ है, जैसा सिद्धांत में लिखा हुआ है एट इट इज वैसा ही सब कुछ है। यहाँ पर देखिए डायोड में यहाँ पर एक विकिरण आ रही है यानी कि सनलाइट, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सर्किट बना लेना है। उसके बाद अब हम क्रियाविधि की बात करेंगे यानी कि वर्क की। तो लिख दिया है कि जब संधि डायोड में बाहरी बैटरी से पर्याप्त वोल्टेज उत्क्रम अभिनत किया जाता है तब अल्पसंख्यक वाहक जो होते हैं वो संधि को पार करके अवक्षय परत पर पहुँच जाते हैं और लघु धारा का प्रवाह शुरू हो जाता है। यानी कि इसमें जो धारा है वो कैसे स्टार्ट होगी, तो उसी के बारे में लिखा हुआ है। आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा कि जब बाहरी बैटरी से हमें वोल्टेज वोल्टेज मिल जाएगा इनफ और उसमें उसको हम उत्क्रम अभिनत करते हैं, ये तो अभी हमने बता ही दिया। तो क्या होता है, जो अल्पसंख्यक वाहक होते हैं वो संधि जो होती है वो इसको पार कर लेते हैं, पार करके कहाँ पहुँच जाते हैं, अवक्षय परत पर पहुँच जाते हैं, जिससे लघु धारा का प्रवाह जो होता है वो स्टार्ट हो जाता है। और ये बात आप हमेशा याद रखें फोटो डायोड में कि इसमें जो धारा होगी वो एन से पी की ओर बहेगी। बताया था ना, एन जुड़ा होगा प्लस से और पी जुड़ा होगा माइनस वाले से, तो इसीलिए धारा कैसी बहेगी, एन से पी की ओर। हमने आपको बता भी चुके हैं धारा हमेशा प्लस से माइनस की ओर बहती है, तो इसमें प्लस से माइनस की ओर का मतलब क्या है, एन से पी की ओर बहेगी। अब बात कर लेते हैं इसके उपयोग की। इसका उपयोग कहाँ होता है, तो लिख दिया इसका उपयोग प्रकाश संचालित कुंजियों में किया जाता है और कंप्यूटर पंच कार्ड आदि को पढ़ने के लिए किया जाता है। तो आशा करते हैं पूरा टॉपिक आपको अच्छे से समझा पाए होंगे। पूरे टॉपिक में हमने बहुत डिटेल में आपको सब कुछ अच्छे से बता दिया है। पहली बात फोटो डायोड है क्या, उसके बाद हमने आपको बता दिया इसका सिद्धांत, और सिद्धांत भी रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस वाले जो चित्र है इसको अच्छे से समझ लीजिए, जो सर्किट बना हुआ है मेन चीज़ इसमें क्या है, ये ये दो चीज़ें इसमें मेन है। बस आप याद कर रखें कि एन वाला प्लस से जुड़ेगा, पी वाला माइनस से जुड़ेगा, बस आप सर्किट बना लेंगे, बस यही चीज़ मेन है इसमें। उसके बाद थोड़ी क्रियाविधि लिख दी है और साथ में इसके उपयोग लिख दिए हैं। तो आशा करते हैं पूरा टॉपिक आपको अच्छे से समझा पाए होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस क्लास में इतने रखते हैं, जब अगले क्लास में मिलेंगे तो अगले नए टॉपिक के बारे में बताएंगे। इस क्लास में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।